अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel zero to hero. आज हम बात करेंगे case study के बारे में। case study क्या होती है? बिज़नेस में case study क्यों यूज़ करते हैं? क्या बेनिफिट्स हैं इसके? और case study जब लिखते हैं तब उसमें कौन कौन से सेक्शंस होते हैं जो आपको कवर करने होते हैं? तो जब आप अच्छा कंटेंट राइटर हैं, अगर आप आप ब्लॉग पोस्ट लिख रहे होंगे, आर्टिकल्स लिख रहे होंगे, वेब पेजेस का कंटेंट लिख रहे होंगे, लेकिन किस case study की भी रिक्वायरमेंट्स होती है मार्केटिंग के पर्पज़ के लिए, तो क्यों होती है रिक्वायरमेंट वो हम डिस्कस करेंगे। और ये कि लिखते टाइम आपको कौन कौन सी चीज़ें ध्यान में रखनी है, कौन कौन से सेक्शन आपको कवर करने हैं, वन बाय वन हम चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब हम बात करते हैं case study की, होती क्या है। ये एक एक्चुअल में क्वान्टिफाइबल नंबर होता है। आप प्रेजेंट कर रहे होते हैं कि आपके मतलब किसी भी क्लाइंट को सर्विसेज देकर उसको क्या बेनिफिट हुआ, उसके कौन से चैलेंजेस को एड्रेस कर लिया आपने, उसकी प्रॉपर एक स्टडी बना के आपने प्रेजेंट करी दूसरे ऑडियंस को, ठीक है। उसमें सोशल प्रूफ आ जाता है कि मतलब कि आपने फॉर एग्ज़ाम्पल आपने दिखा दिया कि किसी कस्टमर को हमारी सर्विस से टू हंड्रेड परसेंट उसका जो ट्रैफिक है इंक्रीज़ हो गया, उसको ये बेनिफिट हुआ है, तो अब वहाँ पर उसका सोशल प्रूफ ऐड कर रहे हैं कि एक्चुअल एक्चुअल में जो हमारी सर्विसेज हैं उससे मतलब जो क्लाइंट्स हैं उनको फ़ायदा हो रहा है। देन आप अपनी ऑडियंस को बता रहे हैं कि हमारी जो सर्विसेज हैं उससे हमारे क्लाइंट्स को किस तरह से क्या फ़ायदा हो रहा है, तो आप उसको प्रीफर कर सकते हैं। अब हम इसके बेनिफिट्स देखते हैं कि कौन कौन से हैं case study को यूज़ करने के। फ़र्स्ट है कि मतलब आपके जो कंपटीटर्स हैं उनको आपको बीट करने का मौका मिल जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी वेबसाइट कोई ब्राउज़ कर रहा है क्लाइंट और एक दूसरा जो कंपटीटर है टॉप उसको ब्राउज़ कर रहा है, तो दोनों पे सेम सेम सर्विसेज प्रोवाइड हो रही हैं, लेकिन आपने case study यूज़ की लेकिन उन्होंने case study यूज़ नहीं की है, तो जो पर्सन है, जो ऑडियंस है, उसका जो है ना आपकी वेबसाइट पे आने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि वो प्रूफ देखेगा कि आप एक्चुअली में जो आपकी सर्विसेज हैं वो वर्क कर रही हैं, दूसरे जो क्लाइंट्स हैं उन्होंने यूज़ किया, उनको बेनिफिट हुआ, तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा है, तो आप उसको क्लाइंट बना सकते हैं easily. Then work as an evidence, एक एविडेंस की तरह वर्क करता है ये case study, यानी कि आपने दिखा दिया, आपने कंटेंट में भी वहाँ पे मेंशन कर दिया कि हमारे ये बेनिफिट्स हैं, हमारी ये सर्विसेज हैं, बहुत अच्छी हम सर्विसेज दे रहे हैं कि हम अपनी जो सर्विसेज देंगे उससे आपको ये फ़ायदा होगा, आपकी बहुत ज़्यादा ट्रैफिक बढ़ जाएगी, लेकिन साथ ही मतलब जो आपका काम है आप उन आप उसका सबूत भी दे रहे हैं, ठीक है, तो वो case study है। उसका एविडेंस क्या है, लोग मांगते हैं ना कि हमें एविडेंस दें, आप बातें तो करें लेकिन काम क्या हो रहा है, कोई इसमें फ़ायदा हो रहा है नहीं हो रहा, सबूत चाहिए होता है उन्हें, तो उसमें आप अपनी case study मेंशन करेंगे। आप दिखा सकते हैं कि ये क्लाइंट था, उसकी रैंकिंग पहले ये थी, उसके बाद हम उसको फर्स्ट पेज पर लेकर आ गए, तो ऐसे एविडेंस वर्क करता है। देन जो है ट्रस्ट बिल्ड करता है आप आपका कस्टमर के साथ कि हाँ एक्चुअली में ही हमारी जो सर्विसेज हैं वो वर्क करती हैं। देन जो है न्यू न्यू लीड्स जो हैं तो वो जनरेट होती हैं, वो जनरेट लीड कर सकते हैं आप लोग वहाँ पे, और उसके बाद आप जल्दी ही उसको कन्वर्ट कर सकते हैं अपने क्लाइंट्स में।
अब हम बात करते हैं कि case study में जो प्रॉपर सेक्शंस होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। इसमें आपने हेडिंग, सब हेडिंग को कैसे कवर करना है, प्रॉपरली कौन कौन से सेक्शंस होंगे case study में, स्टार्टिंग में क्या होगा, फिर नेक्स्ट क्या होगा, लास्ट में कैसे यूज़ करना है प्रॉपर कंटेंट को। तो जो फर्स्ट सेक्शन होगा वो होगा आपका टाइटल एंड क्लाइंट, ठीक है, आपने उसको मेंशन करना है। फॉर एग्जांपल एक हब स्पॉट की case study की हम एग्जांपल कवर करते हैं यहाँ पे, ठीक है। एक साइनर क्लाइंट था हब स्पॉट का, तो अब साइनर को उन्होंने क्लाइंट का यहाँ पे लोगो लगा दिया, यहाँ पे उसका टाइटल यूज़ किया, ठीक है। Assigner generates one twenty percent more customers with ये जो उनकी है हब स्पॉट, ठीक है, कि हम के मतलब इस जो है असाइनर ने हमारी सर्विसेज लेकर वन ट्वेंटी परसेंट जो है ना इतना इंक्रीज़ किया है, ओके। तो यहाँ पे उन्होंने नंबर यूज़ कर लिया, एग्जैक्ट नंबर दिखा दिया कि ऐसा नहीं कहा है कि सिर्फ इंक्रीज़ कर लिया, बाकायदा उन्होंने एग्जैक्ट नंबर यूज़ करना है, आपने भी एग्जैक्ट नंबर यूज़ करना है और क्लाइंट का नाम भी यूज़ करना है, ताकि जो नए ऑडियंस है उनका पता रहे कि हाँ पहले कौन सा जो क्लाइंट था वो उनकी सर्विस यूज़ कर चुका है। तो एक ट्रस्ट, एक ऑथेंटिसिटी जो है वो शो होती है। अब उसके बाद आपको यूज़ करना है कि आपके जो कस्टमर है उनके चैलेंजेस क्या थे, उनकी प्रॉब्लम्स क्या थी। तो आपको ये दिखाना है कि जब आपकी सर्विसेज नहीं ले रखी थी उन्होंने तो उनके क्या क्या मसले थे, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप किसी को एस सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो उसमें क्लाइंट के चैलेंजेस क्या हो सकते हैं, उनकी वेबसाइट पर ट्रैफिक नहीं आ रहा या उनकी वेबसाइट गूगल पे शो नहीं हो रही, उनका रैंकिंग का इशू आ रहा है, उनकी रैंकिंग बहुत ज़्यादा पुअर है, वो टेन पेज पे जाके शो हो रही है तो ट्रैफिक नहीं आ पा रहा है। तो हब स्पॉट ने सबसे पहले चैलेंजेस दिखा दिए अपने क्लाइंट के कि उनके वहाँ पे इफ़ेक्टिव मार्केटिंग स्ट्रेटजी नहीं थी, ठीक है। उनके पास कस्टमर को इंक्रीज़ करने के लिए उनके पास जो है इफ़ेक्टिव मार्केटिंग स्ट्रेटजीज़ नहीं थी, तो ये उनका चैलेंज था। उसके बाद उन्होंने हब स्पॉट यूज़ किया। नेक्स्ट आपने दिखाना सोल्यूशन क्या दिया आपने उनको। अब यहाँ पर सोल्यूशन दिखाते टाइम मतलब कि वहाँ पे आपने दिखा दिया कि वहाँ पे लीड्स मिल जाएंगी आपको और जो मतलब कि जो ज़्यादा ग्रोथ मिलेगी आपको उसमें, तो ये उन्होंने सोल्यूशन प्रोवाइड किया। फॉर एग्ज़ाम्पल आपका कोई क्लाइंट है जिसकी वेबसाइट पर ट्रैफिक नहीं आ रहा, आपने क्या सर्विसेज दी, आप उसमें इंक्लूड करके और कि आपने सर्च ऑप्टिमाइजेशन की सर्विसेज दी और कैसे वर्क किया, तो वो आप इसको मेंशन कर देंगे। Then फिर आपके रिज़ल्ट्स क्या आए हैं, ठीक है। आपने जब सर्विसेज प्रोवाइड कर दी क्या रिज़ल्ट रहे आपके। फॉर एग्जांपल आपने किसी वेबसाइट पे टेन थाउजेंड ट्रैफिक था, एस ई सर्विसेज देने के बाद थर्टी थाउजेंड ट्रैफिक हो गया, तो ये रिज़ल्ट हो गया कि आपने टेन थाउजेंड को थर्टी थाउजेंड में कन्वर्ट कर दिया। फिर मतलब कि उसके बाद आपने हब स्पॉट ने भी यही किया था, उन्होंने eighty three percent growth in monthly website traffic, then one twenty percent increase in customer base and save seventy percent of time, okay. तो अब ये जो चीज़ें उन्होंने एग्जैक्ट बता दी हैं कि कितना बेनिफिट हुआ है, एग्जैक्टली क्या क्या बेनिफिट्स हुए हैं, तो इस बेनिफिट्स को आपने थोड़ा ग्राफिकल प्रेजेंटेशन में भी शो करना है, जैसे कि यहाँ पे उन्होंने नीचे शो किया एटी थ्री परसेंट क्या हुआ, वन ट्वेंटी परसेंट क्या हुआ, सेवेंटी परसेंट क्या हुआ, ताकि अगर कंटेंट यूज़र नहीं भी पढ़े तो वो नीचे से बस देख के उसको आइडिया हो जाए ये नंबर्स देख के कि एग्जैक्टली बेनिफिट क्या हुए, ठीक है। तो आपको दिखाना है कि रिजल्ट्स क्या रहे।
देन लास्ट सेक्शन होगा कि आपको कॉल टू एक्शन यूज़ करना है, ठीक है। आपका जो पर्पस है case study का कि क्लाइंट्स को कन्वर्ट करना, ठीक है। अगर सपोज़ किसी क्लाइंट ने आपकी case study चेक कर ली तो उसने वो कन्विंस हो गया, तो आपको लास्ट में उनको कॉल टू एक्शन देना है कि आप हमारी सर्विसेज ले सकते हैं, जैसा कि हब स्पॉट ने किया है कि start growing with HubSpot today और एंड में गेट हब स्पॉट फ्री। अब यहाँ पे उन्होंने बटन दे दिया है कि कैसे सर्विसेज को अवेल करना है, यहाँ पे क्लिक करके यूज़र आपके आपकी सर्विसेज को ले सकता है। अब हम बात करते हैं कि एक अच्छी case study कैसे लिखी जाए कि आपकी जो टारगेट ऑडियंस हैं जब वो case study को देखें कन्वर्ट हो जाएं, इंप्रेस हो जाएं और आप जो है मतलब अपनी सर्विसेज उनको परचेज़ करने के लिए कन्विंस कर लें, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि case study एक्चुअली मतलब मैं ब्रीफ कर देती हूँ कि उसमें क्या होता है। बेसिकली ये एक पावरफुल टूल होता है, ठीक है, टू इंक्रीज सेल्स, कि आप अपने क्लाइंट्स को बता रहे होते हैं, आपकी जो पोटेंशियल टारगेट ऑडियंस है उनको आप बता रहे होते हैं कि हमारी सर्विसेज को किसी क्लाइंट ने लेकर मतलब बहुत सारे बेनिफिट्स उसे लिए हैं। फॉर एग्जांपल किसी ने आपको एस सर्विस दी, उनकी वेबसाइट पर ट्रैफिक ग्रोथ हो गया, कितना हो गया वो दिखा देते हैं। एक रियल लाइफ एग्जांपल आप दिखाते हैं, ठीक है, कि आप सच में ही कस्टमर की हेल्प करते हैं, आपकी सर्विसेज एक्चुअली में ही वर्क करती हैं। देन जो है शो रेदर देन टेल। बहुत सारी वेबसाइट आपने देखी होंगी जहाँ पे आपको पता चलेगा कस्टमर को बताते हैं कि हमारी सर्विसेज के ये बेनिफिट्स हैं, ये फीचर्स हैं, इतने बेनिफिट्स हो सकते हैं आपको। लेकिन जब case study यूज़ करते हैं तो आप एक्चुअली में प्रूफ दे देते हैं, उनको शो कर देते हैं कि एक्चुअली में हमारी सर्विसेज जो जो हम बोल रहे हैं वैसा वर्क हो रहा है। तो अब आपको case study कौन से क्लाइंट्स की कवर करनी चाहिए मोस्टली, तो वो हम देखते हैं टॉप क्लाइंट्स, ठीक है। फॉर एग्जांपल कोई आपका अच्छा किसी का अच्छा बिजनेस है, लोग उनको जानते हैं, उसने आप आपकी सर्विस ले रखी है, उनकी case study आप प्रेफर करिए, ठीक है, क्योंकि उनको लोग जानते हैं, इंप्रेस होते हैं कि हाँ इनके क्लाइंट्स हैं तो अच्छा ही सर्विसेज प्रोवाइड हो रही होंगी। Then most targeted industry, for example कोई वेबसाइट डेवलपमेंट सर्विस को प्रमोट कर रहे हैं, आपकी टारगेट ऑडियंस होती है कि रिटेल की या ई कॉमर्स वगैरह वेबसाइट डेवलपमेंट का काम करते हैं, तो उसमें ई कॉमर्स या दूसरी वेबसाइट पे भी आता है, लेकिन आपका टारगेट ऑडियंस जो है ना यही होता है कि ज़्यादातर आप जो है ई कॉमर्स की मतलब ट्रैफिक को ही टारगेट करते हैं। तो ई कॉमर्स की जो वेबसाइट है उसको जो क्लाइंट्स हैं आपके, उनकी case study आप कवर करने की कोशिश करिए। इससे क्या होगा कि जो आपके नए टारगेट ऑडियंस उनको बता पाएंगे कि हम इस फील्ड में एक्सपर्ट हैं, हमारी एक्सपर्टीज़ है, हमारी ई कॉमर्स वेबसाइट में हम बहुत ज़्यादा अच्छे से सर्विसेज जो है हम प्रोवाइड कर सकते हैं। देन आप देखते हैं कि कुछ टिप्स जो आपको फॉलो करके एक कन्विंसिंग case study आप फ्रेम कर सकते हैं। फर्स्ट आपने याद रखना है कि आपने उस आपने उसमें दिखाना है कि आपका क्लाइंट कौन है, ठीक है। क्लाइंट की जो स्टोरी है ए टू जेड आपने कवर करनी है, फुल स्टोरी आपने कवर करनी है कि क्लाइंट कौन है, उनकी इंडस्ट्री क्या है, उनके चैलेंजेस क्या थे, आपने क्या सर्विसेज प्रोवाइड की उनको, फिर क्या चैलेंजेस थे जो एड्रेस हो गए और एग्जैक्ट जो है आउटकम क्या रहा, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपके टू हंड्रेड मतलब परसेंट उनका रेवेन्यू इंक्रीज़ हो गया सर्विसेज लेने के बाद, तो आपने उसको एग्जैक्ट आउटकम दिखाना है।
अच्छा देन आपको रीडेबिलिटी का ध्यान रखना है कि जो case study आप बना रहे हैं उसकी रीडेबिलिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि जब दूसरे टारगेट ऑडियंस पढ़ें तो उनके इजी टू कंज्यूम हो उनको। आपने हेडिंग सब हेडिंग यूज़ करने हैं, इमेजेस एंड ग्राफिक यूज़ करने चाहिए आपको, और बुलेट पॉइंट्स और नंबर लिस्ट यूज़ करनी चाहिए, बोल्ड टेक्स्ट वगैरह आपको यूज़ करने चाहिए, ठीक है, जिससे आप थोड़ा सा अलग दिखा सकते हैं। अगर आप हेडिंग यूज़ करेंगे फॉर एग्जांपल जहाँ पे आपने बात की थी चैलेंजेस एंड एड्रेस की, तो आप वहाँ पे हेडिंग यूज़ कर ली, कुछ और सब हेडिंग आपने उसमें यूज़ कर ली, उसी हिसाब से आपने अलग बोल्ड तरीके से उनको दिखा दिया। जो पैराग्राफ वाला कंटेंट है उनका फ़ॉन्ट साइज़ वगैरह अलग रख लिया, जो हेडिंग्स हैं उनका फ़ॉन्ट साइज़ अलग कर लिया आपने, ठीक है। देन आपने जो इमेजेस और ग्रा, ग्राफिक्स यूज़ कर लिए जिससे आपने कंटेंट को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और इंगेजिंग बना दिया। देन उसके बाद है कि आपने डाटा और रियल नंबर यूज़ करने हैं, जैसे कि एग्जांपल है 400% increase in revenue month on month, यानी कि हर मंथ का जो रेवेन्यू है वो 400% इंक्रीज़ हो गया, डाटा आपने यूज़ कर लिया, नंबर आपने यूज़ कर लिए। उसके बाद आपने ऑर्गेनिक ट्रैफिक में 200% ग्रोथ हो गई, कन्वर्जन रेट है 5.1% बढ़ गया। तो ये जो है बेनिफिट्स हुए। तो आपको नंबर शो करने अच्छे से बड़े बड़े ग्राफिक्स चार्ट्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं आप, वहाँ पे ग्राफ्स वगैरह और दूसरे डाटा को यूज़ करना चाहिए आपको, रेदर देन कि आप सिर्फ पैराग्राफ्स में सारा कुछ दिखा रहे हैं, आपको चार्ट्स नंबर्स वगैरह ग्राफिकल फॉर्म में प्रेजेंट करने हैं। अब आपने कुछ स्ट्रेटजीज़ को मेंशन कर देना है कि आपने कैसे वर्क किया क्लाइंट के साथ, क्या वर्क किया आपने, कितने टाइम तक आपकी सर्विस आपके क्लाइंट ने ली, कौन सी सर्विसेज आपने उनको दी और क्या स्ट्रेटजीज़ फॉलो की। फॉर एग्जांपल आपने एसईओ सर्विसेज उनको दी, कितने महीने तक दी, फोर फाइव मंथ के लिए दी या वन ईयर के लिए दी, तो तब ये रिज़ल्ट आया है। तो आपने आपको ये बताना है कि कितने लॉन्ग टाइम के लिए आपने सर्विसेज दी और कौन सी सर्विसेज दी। ओके, देन आपको लास्ट में कॉल टू एक्शन यूज़ करना है। मैंने पहले भी बताया है, वो ये होता है कि आपकी जो टारगेट ऑडियंस है उनको बताया जाता है कि अगर आप भी ऐसा रिज़ल्ट चाहते हैं कि हम तो हमारी सर्विसेज से ले सकते हैं। वहाँ पे ऑप्शन होता है, फॉर एग्जांपल हम हब स्पॉट का एग्जांपल लेते हैं, उन्होंने वहाँ पे कॉल टू एक्शन नीचे मेंशन किया है गेट हब स्पॉट फ्री, तो उन्होंने मतलब case study के बारे में कॉल टू एक्शन यूज़ कर लिया, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप किसी क्लाइंट की केस टू स्टडी बना रहे हैं, आपको भी कॉल टू एक्शन यूज़ करना है, जैसे कि लास्ट में अगर कस्टमर कन्विंस हो गया case study में तो उसको एक्शन लेने के लिए कुछ ऑप्शन मिल जाएगा। ये था हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद है कि आप सबको समझ आ गया होगा। अगर आप किसी को कोई बात क्लियर नहीं हुई तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा वॉच करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।